नमस्कार, स्पोर्स लाइव में आपका स्वागत है मैं हूँ आपके साथ अंकेता हो रहा ही आप खबर को देखते हैं दिस्तास से चैंपियन्स ट्रोफी होकी में भारत ने फाइनल में पहुच कर इतिहास कायन किया है लीग में भारत अपने आखरी मैच में आस्ट्रेलिया से चार दो से हर गया लेकिन फिर भी पॉइंट स्टेबल में साथ अंक लेकर भारत फाइनल में पहुच गया दरसल लीग के एक दूसरे मैच में ब्रिटेन और बेल्जियम के बीच मुकाबला तीन-तीन से ट्रो रहा ऐसे में इन टीमों को एक-एक अंक आपस में बाटना पड़ा इंगलेंग के ओल राउंडर बैन स्टॉक्स अगर अगले च्छे महीने के दौरान दोबारा से गाड़ी चलाते पकड़ जाते हैं तो उन्हें जिल जाना पड़ सकता है कोट की तरफ से स्टॉक्स को ऐसे निर्देश दिये गए हैं 25 वर्षी स्टॉक्स को चार बार तैसीमा से तेज गाड़ी चलाने के मामले में पहले भी चार बार पकड़ा जा चुका है इसके लिए उन्हें गाड़ी चलाने से बैन कर दिया गया है दो शेरों के साथ तस्वी लेना टीम इंडिया के आल राउंडर रविंदर जड़ेजा के लिए भारी पड़ गया गुजरात के गीर अभ्यारन में लिए गए इन तस्वीरों के सामने आने पर विवाश शुरू हो गया मेडिया रिपोर्ट के मुताब एक जड़ेजा ने जिपसी से उतर कर शेरों के काफी नस्दीक जाकर फोटो के जवाई जो वन कानून का उलंगन है जड़ेजा अपनी पतनी रिवा सोलंकी के साथ यहां पहुचे थे दोनों शेरों के एक समू से करीब बारतेरा फीट की दूरी पर बैठे हुए हैं इन तस्वीरों के सोशल मीडिया पर वायर होने के बाद गुजराद वन विभाग में इस मामले में जाच क्या देश दिये हैं वन्डे सीरीज में टीम इंडिया के हाथो 30 से हानने के बाद जिंबावे को T20 सीरीज से पहले बड़ा जटका लगा है टीम के ओलरांडर सीन विलियम्स और बलेबाज क्रेग इर्विन चोट के कारण 3 मैचों की सीरीज से बहार हो गए हैं बहीं दूसरी और भारतिय होकी टीम के कप्तान सरदार सिंग की मुश्किले लगातार बढ़ रही है ब्रिटिश नागरिकता वाली भारतिय मूलकी लड़की से शादी का जहासा दे कर दुश कर्म करने का मामला पीछा नहीं छोड़ रहा है पीड़ता की शिकायत पर दिले महिला आयोग ने सरदार सिंग को यौन उत्पीडन का नोटिस चारी कर साथ दिन में जवाब मांगा है फिलाल इस बुलेटिन में इतना ही आप बने रही है EMS TV के साथ नमस्कार चुट्टे की जिखजीख करो जिखजिक क्यों बेटियएम करो माइल्स में तुम थोड़ी सी स्मायल बरो बेटियएम करो सेल्फी नही ले रहो सिंदगी जीने का नया तरीका शुरू करो बेटियेम करो